नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं उर्मिला, आज फिर आपके लिए एक वीडियो लेकर आई हूँ। ये वीडियो है लिंग। लिंग मीन्स GENDER. इंग्लिश में तो आपने GENDER पढ़ा ही होगा। GENDER टू टाइप्स के होते हैं, एक मास्कुलिन GENDER, दूसरा फेमिनिन GENDER. इसी तरह हिन्दी में भी टू टाइप्स के लिंग होते हैं। GENDER को हिन्दी में कहते हैं लिंग। एक होता है स्त्रीलिंग, दूसरा होता है पुल्लिंग। तो आज मैं आपको इसी के बारे में बताऊंगी कि जिससे हमें मेल के बारे में पता चलता है उसे हम कहते हैं पुल्लिंग या फिर मास्कुलिन GENDER. दूसरा होता है स्त्रीलिंग, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं फेमिनिन GENDER. तो अब मैं आपको इसके कुछ एग्जाम्पल्स बताऊंगी और उसका इंग्लिश में भी मैंने ट्रांसलेट किया है, जिससे आपको समझने में आसानी होगी। तो चलिए देखते हैं। मैं यहाँ पे पहले पुल्लिंग GENDER और फिर उसका स्त्रीलिंग GENDER पढ़ दूंगी और आप ये वीडियो देख करके इंग्लिश में मीनिंग अपने आप समझ सकते हैं। तो जैसे देखिए, पहला है बालक। बालक का स्त्रीलिंग होगा बालिका। बच्चा, बच्चा का स्त्रीलिंग होगा बच्ची। भाई, भाई मीन्स ब्रदर, उसका स्त्रीलिंग होगा बहन, बहन मीन्स सिस्टर। नाना, उसका स्त्रीलिंग होगा नानी। नाना जो होता है मैटरनल ग्रैंडफादर को बोलते हैं और नानी ग्रैंड मदर होती है मैटरनल। छात्र, छात्र का स्त्रीलिंग छात्रा। राजा, राजा मीन्स किंग, उसका स्त्रीलिंग होगा रानी। लेखक, स्त्रीलिंग होगा लेखिका। मामा, मामा मीन्स होता है मैटरनल अंकल, उसका स्त्रीलिंग होगा मामी। गायक, गायक मीन्स सिंगर, उसका स्त्रीलिंग होगा गायिका, फीमेल सिंगर। अध्यापक, अध्यापक का स्त्रीलिंग होगा अध्यापिका। इसी तरह नेक्स्ट है बेटा, बेटा का स्त्रीलिंग होगा बेटी। चाचा, ये पैटर्नल अंकल को चाचा कहते हैं, मतलब your father's brother is called चाचा, उसका स्त्रीलिंग होगा चाची।
भैया, उसका स्त्रीलिंग होगा भाभी। भैया मीन्स ब्रदर, जो आपका एल्डर ब्रदर होता है। आप भैया का अपोजिट भाभी भी लिख सकते हो और दीदी भी लिख सकते हो, बोथ आर करेक्ट. नौकर, नौकर मीन्स सर्वेंट, उसका स्त्रीलिंग होगा नौकरानी। हिरन, हिरन मीन्स डियर, उसका स्त्रीलिंग होगा हिरनी। शेर, शेर का स्त्रीलिंग होता है शेरनी। चूहा, चूहा का स्त्रीलिंग होगा चूहिया। मुर्गा, मुर्गा का स्त्रीलिंग होगा मुर्गी। पिता, स्त्रीलिंग होगा माता। मोर, मोर का स्त्रीलिंग होगा मोरनी। घोड़ा, घोड़ा का स्त्रीलिंग घोड़ी। फिर है बैल, बैल का स्त्रीलिंग हो जाएगा गाय, गाय मीन्स काउ। इसी तरह नेक्स्ट है दादा, दादा मीन्स आपका जो ग्रैंडफादर है, पैटर्नल ग्रैंडफादर, उसका अपोजिट GENDER होगा दादी मीन्स ग्रैंडमदर। ऊंट, इसका स्त्रीलिंग ऊंटनी। पुरुष, पुरुष का स्त्रीलिंग हो जाएगा स्त्री, पुरुष मीन्स मैन और स्त्री मीन्स वुमेन। हाथी, हाथी का स्त्रीलिंग हथिनी। मात्राओं पे ध्यान रखना बच्चों, हथिनी, था में छोटी की मात्रा लगाना है। हाथी का स्त्रीलिंग हथिनी। लड़का, लड़का का स्त्रीलिंग लड़की। सिंह, सिंह का स्त्रीलिंग सिंहनी। पुत्र, पुत्र का स्त्रीलिंग होगा पुत्री। नायक, नायक मीन्स हीरो, उसका स्त्रीलिंग हो जाएगा नायिका। श्रीमान, स्त्रीलिंग श्रीमती। माली, माली का स्त्रीलिंग मालिन, मालिन लिखना है, मालिनी नहीं, मालिन, ला में छोटी की मात्रा, मतलब जो गार्डनर होते हैं वो फीमेल गार्डनर मालिन।
चिड़ा, चिड़ा मीन्स मेल स्पैरो, उसका अपोजिट GENDER चिड़िया। कवि, कवि मीन्स पोएट और इसका स्त्रीलिंग हो जाएगा कवित्री मीन्स पोएटेस। नेक्स्ट है बकरा, उसका स्त्रीलिंग बकरी। तो बच्चों ऑलमोस्ट मैंने आपको ये सारे बता दिए हैं, कुछ और मेरे पास एक बुक है उससे मैं पढ़ के बता देती हूँ इसका मीनिंग भी अगर कुछ रह गया हो तो। जैसे कि आदमी, आदमी मीन्स होता है मैन, इसका स्त्रीलिंग हो जाएगा औरत मीन्स वुमेन। भाई, बहन, मोर, मोरनी, मुर्गा, मुर्गी, बूढ़ा और बुढ़िया, ये नया वर्ड है। जैसे बूढ़ा मीन्स ओल्ड मैन और बुढ़िया मीन्स ओल्ड वुमेन। आदमी, औरत, अध्यापक, अध्यापिका, दूल्हा, दूल्हा मीन्स ब्राइड ग्रूम और दुल्हन मीन्स ब्राइड। नाना, नानी, बंदर, बंदरिया, बंदर मंकी और बंदरिया मीन्स फीमेल मंकी। पुरुष, स्त्री, देवता, देवी, देवता मीन्स होता है गॉड, मेल गॉड और देवी मीन्स गॉडेस। इसी तरह गाय, बैल, राजा, रानी, शेर, शेरनी, ऐसे धोबी, यहाँ पे एक न्यू वर्ड है धोबी, धोबी मीन्स वॉशरमैन और धोबिन means female wash, washer, I mean washer women. धोबी का स्त्रीलिंग धोबिन। माता, पिता, पुत्र, पुत्री, चूहा, चूहिया, चाचा, चाची, दादा, दादी, मामा, मामी। अब जैसे गुड्डा एक नया शब्द है, गुड्डा मीन्स मेल डॉल और उसका स्त्रीलिंग होगा गुड़िया, फीमेल डॉल। नौकर, नौकरानी। तो बच्चों ये थे ऑलमोस्ट सारे जो लिंग थे, मैंने पुल्लिंग और स्त्रीलिंग आपको बता दिया है और उम्मीद करती हूँ कि इससे आपको परीक्षा में बहुत मदद मिलेगी। तो चलिए हम लोग कुछ टास्क भी कर लेते हैं। जैसे एग्जाम में इस तरह के टास्क भी आएँगे, टास्क टाइप के क्वेश्चंस आएँगे। जैसे एक प्रश्न है, लिंग शब्दों का मिलान कीजिए, मैच द फॉलोइंग वर्ड्स। तो भाई का स्त्रीलिंग क्या पढ़ा था हमने? बहन। भाई मीन्स ब्रदर, बहन मीन्स सिस्टर। तो भाई, बहन, मामा, मामी, राजा, रानी, लेखक, लेखिका, बच्चा, बच्ची। इसी तरह देखिए एक दूसरा टास्क भी है कि दिए गए पुल्लिंग शब्दों के स्त्रीलिंग शब्द बनाइए। जैसे कि छात्र, छात्रा, गायक, गायिका, माली, मालिन, अध्यापक, अध्यापिका।
तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि इस वीडियो से आपको लिंग को समझने में बहुत आसानी होगी और आप सब इसे इंग्लिश में भी इसका अर्थ जो गिवन है उसको देखकर अच्छे से समझ सकते हैं। तो आपको अगर ये मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो please hit the like button और शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर वीडियो पसंद आता है तो मेरे वीडियो को सब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे कि हमें और भी मोटिवेशन मिलता रहे आगे इसी तरह वीडियो बनाने के लिए। Thank you so much. फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।